अगर आपको भी स्मार्ट हाउसवाइफ की तरह हर काम बिल्कुल चुटकियों में करना है तो आपके पास होने चाहिए कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स। इस वीडियो में हम देखेंगे कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स जो कि आपके डेली के कामों में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे और बहुत सारे पैसों की बचत भी होगी। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। तो यहाँ पे हमारी पहली टिप है, एक बर्तन के अंदर मैंने आधे ग्लास के करीब पानी लिया है, उसी के अंदर डाल दी है कुछ तुलसी के पत्ते। चार पांच तुलसी के पत्ते डाल दीजिए। अगर आपके पास तुलसी के पत्ते नहीं है तो आप दूसरी एक चीज़ डाल सकते हो, मैं आगे आपको बताऊंगी। तो उसके बाद यहाँ पे हमें डालना है टैल्कम पाउडर। थोड़ा सा कोई भी खुशबू वाला पाउडर आप डाल दीजिए और इसे हमें रखना है गैस के ऊपर। इसे हम गैस के ऊपर एक से दो मिनट के लिए अच्छे से बॉईल करेंगे। बस एक उबाल आने तक आप इसे गर्म कीजिए, जिससे कि इसके अंदर जो पाउडर है या फिर ये पत्ते हैं इसका पूरा अर्क पानी में घुल जाए। आप देखिए जैसे इसमें ये बॉईल हो चुका है ना, तो इसमें से बहुत ही बढ़िया खुशबू आने लगी है। और इसे हम भरने वाले हैं स्प्रे बॉटल के अंदर। चाहो तो आप कोई भी प्लास्टिक बॉटल का भी यूज़ कर सकते हो। तो ये हमारा एक सोल्यूशन बन के रेडी हो चुका है, जो कि बहुत ही अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है। अगर आपके पास तुलसी के पत्ते नहीं है तो आप कोई भी परफ्यूम यहाँ पे थोड़ा बहुत इसमें छिड़क सकते हो। तो ये हमें घर में स्प्रे करना है, जिससे कि हमारे घर में बैड स्मेल चली जाएगी और अलग से आपको कोई भी केमिकल यूज़ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत ही फ्रेश फील होता है। और ट्रिक पसंद आई हो तो फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। और यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है साबुन के कवर के लिए। साबुन तो हम निकाल लेते हैं पर कवर फेंक देते हैं कचरे में, पर इसको अगर आप संभाल के रखोगे और घर में अगर यूज करोगे तो आप देखोगे सबसे बड़ी मुसीबत दूर हो जाएगी। बहुत सारे इसके यूज़ है, एक मैं आपको यहाँ पे यूज़ दिखाने वाली हूँ, आगे के वीडियो में हम और भी इसके यूज़ देखेंगे। तो देखिए अक्सर क्या होता है ना, कुछ ऐसे सॉक्स होते हैं जिसमें कि पसीने से जो बदबू आती है ना, वो धोने के बाद भी नहीं हटती है, मतलब बहुत गंदी स्मेल आने लगती है। अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम होती है, मैं तो कहूँगी सॉक्स ही नहीं, ऐसा कोई भी कपड़ा हो जिसमें से कि धोने के बाद भी बदबू नहीं जा रही है, तो वहाँ पे आपको ये ट्रिक बहुत काम आने वाली है। तो यहाँ पे आपको सॉक्स लेने हैं और इस तरीके से जो भी कपड़ा जिससे से बैड स्मेल हटानी है उसे रखना है इस कवर के अंदर। आपने बहुत बार महसूस किया होगा कि ये जो कवर होते हैं ना, इसके अंदर साबुन निकालने के बाद बहुत अच्छी खुशबू आती है और बहुत टाइम तक ये रहती भी है। तो बस यही हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद हो सकती है। तो यहाँ पे मैंने सॉक्स इसे रखा है अंदर और आप यहाँ पे ना दो घंटा या फिर रात भर के लिए भी इसे अंदर ये छोड़ सकते हो और देखोगे निकाल के तो इसमें से सारी बैड स्मेल चली जाती है, बहुत अच्छी खुशबू आती है। ज़रूर ट्राई कीजिए। और यहाँ पे हमारी जो नेक्स्ट टिप है वो है प्याज के लिए। प्याज देखिए काटना मतलब बच्चों का खेल नहीं है, क्योंकि बिरयानी के लिए या फिर किसी सब्जी के लिए अगर बहुत बारीक पतला प्याज काटना होता है ना, हमें प्रैक्टिस नहीं होती है तो बहुत ज़्यादा टाइम चला जाता है और धीरे धीरे काटने की वजह से ना हड़बड़ी में अच्छे से वो कटता भी नहीं है, चाकू भी हाथ में लगने का डर रहता है। तो इसके लिए आपको चाकू का बिल्कुल यूज़ नहीं करना है, यहाँ पे आपको यूज़ करना है पिलर का।
जो कि हम आलू के ऊपर या फिर जैसे कुकुम्बर के ऊपर पील करने के लिए यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो कितने अच्छे से प्याज बारीक कट गया है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही कमाल की ट्रिक है। इस तरीके से कम टाइम में हम बहुत सारा प्याज काट पाएंगे, वो भी बारीक और पतला। आपको किसी भी प्रैक्टिस की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और देखिए बहुत ही अच्छे से मैंने प्याज को कट कर लिया है। बिरयानी के लिए तो ये परफेक्ट प्याज है, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए और पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। ऐसे ही यूजफुल वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। और देखिए घंटों का काम आपका मिनटों में हो चुका है। पिलर से और एक फ़ायदा हो जाता है कि छोटा भी प्याज हो ना तो भी आप बहुत ही आराम से उसे कट कर पाते हो, मतलब बड़े बड़े प्याज लेने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे हमारी जो नेक्स्ट टिप है स्प्राउट्स के लिए, या फिर जैसे गेहूं बोलो या ज्वार बाजरी जो हमारे घर में अनाज होता है उसके लिए, क्योंकि कभी कभार हम देखते हैं कितना भी अच्छे से उसे रखो फिर भी इसमें ना कीड़े लग जाते हैं। और जो ब्लैक कलर के कीड़े होते हैं ना वो इतने अंदर से इसको खा लेते हैं कि पूरा वो इसका अंदर का हिस्सा खाने के बाद बिल्कुल ऊपर की एक परत रह जाती है। और दिखने में तो बिल्कुल सिंपल ये दिखता है, ख़राब है ऐसा लगता नहीं है, पर जब दबा के हम देखते हैं तो पूरा वो टूट जाता है, मतलब ऐसी हालत हो जाती है। ऊपर से अच्छा लगता है पर अंदर से पूरा खोखला होता है और उसके अंदर कीड़ा होता है। तो इसके लिए तो देखो हर वो अनाज लेके हम दबा के नहीं देख सकते हैं, तो इसके लिए आपको लेना है ग्रेटर, या फिर आप जो लोहे की छन्नी होती है ना उसका भी यूज़ कर सकते हो। ग्रेटर के ऊपर ये जो अनाज है इसे हम इस तरीके से थोड़ा सा रब करेंगे। अगर आप सोच रहे हो कि ग्रेटर हाथ में लग सकता है तो इसके लिए मैं आपको एक और ट्रिक बताऊंगी जिससे कि आपको ये हाथों में लगने का डर भी नहीं रहेगा। वैसे ज़्यादा यहाँ पे हमें रब नहीं करना है, हल्के हल्के हाथों से रब कीजिए तो जितना भी वो खोखला अनाज होगा या फिर अंदर से खाया हुआ अनाज होगा, मतलब ऊपर का बस कवर रह चुका है, अंदर कीड़ा है, तो वो यहाँ पे रब करने के लिए ना जैसे हम स्टार्ट करते हैं तो वो टूट जाता है, टूट के गिर जाएगा। मतलब एक एक आपको दबा की ज़रूरत नहीं है देखने की, इस तरीके से ग्रेटर की मदद से आपका काम हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए कपड़ा भी आप यूज़ कर सकते हो इसे इस तरीके से रब करने के लिए। ज़रूर ट्राई करके देखिए, इससे आपका बहुत सारा टाइम सेव होने वाला है। जो अनाज हम फेंकने वाले थे ख़राब सोच के वो भी नहीं फेंकोगे, इतना अच्छे से ये काम करता है। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। और थोड़ा सा हम झटक के अगर देखेंगे ना तो पूरा वो टूटा हुआ या फिर कीड़े निकल जाते हैं। और यहाँ पे हमारे जो नेक्स्ट टिप है, इसके लिए मैंने पुराने दो सॉक्स लिए हैं और दो प्लास्टिक की पॉलीथीन ली है। तो बस यहाँ पे आपको लेनी है पॉलीथीन और हाथ में इस तरीके से डालनी पहले, और एक पुराना सॉक्स इस तरीके से डालना है। अब दूसरी पॉलीथीन भी हम डालेंगे और इसके ऊपर चढ़ाएंगे सॉक्स को। देखिए ऐसे कुछ घर के काम होते हैं ना जिसे हम कोई भी, जैसे ठंड हो गर्मी हो कुछ भी हो, करना ही पड़ता है, बिल्कुल भी वो चूकते नहीं है। तो करना है पर कुछ स्मार्ट तरीके से करोगे ना तो आपको दिक्कत भी नहीं होगी और आपका बहुत सारा टाइम सेव हो जाएगा। तो इसके लिए देखिए बहुत लोगों को ना बर्तन वाले साबुन से एलर्जी होती है, उनकी जो स्किन होती है हाथों की वो निकलने लगती है, जलन होती है, या फिर जैसे पस जमने लगता है। तो ये दिक्कत आपके साथ अगर होती है तो आज के बाद बिल्कुल नहीं होगी। कितना भी प्रॉब्लम हो, बर्तन तो धुलने ही पड़ते हैं, मतलब एलर्जी हो तो भी काम चल जाएगा, या साथ ही में जैसे ठंड के मौसम में हमें बर्तन धुलने का बिल्कुल मन नहीं करता है, ठंडे ठंडे हाथ हो जाते हैं, तो इसके लिए कमाल की ट्रिक लेके आई हूँ जिससे कि आपको हाथ भी नहीं लगाना पड़ेगा, आपके हाथों में साबुन भी नहीं लगेगा और आप जो बर्तन है ना वो आराम से साफ कर पाओगे, वो भी कम टाइम में कम मेहनत में। देखिए इस तरीके से हमने जो सॉक्स पहने दोनों हाथों में, तो देखिए कितने अच्छे से वर्क करता है। इसका और एक फ़ायदा होता है कि जो सफ़ेद निशान जो बर्तन के ऊपर रहते हैं ना वो नहीं रहते, क्योंकि सॉक्स की वजह से अच्छे से वो धुल जाते हैं। तो आप ज़रूर ट्राई करके देखिए, इससे अगर आपको साबुन से एलर्जी है तो भी आप बच सकते हो। साथ ही में आपके जो हाथ है ना वो बिल्कुल भी ठंडे नहीं पड़ेंगे, गीले नहीं होंगे। तो इसका लाइव प्रूफ मैं आपको देने वाली हूँ। देख सकते हो पानी का कितना ज़्यादा यूज़ हो रहा है, सॉक्स पूरे के पूरे गीले हो चुके हैं, पर आपका हाथ गंदा नहीं हुआ और साथ ही में आपके हाथों को बिल्कुल भी पानी नहीं लगेगा। तो देखिए मैंने सारे बर्तन इस तरीके से साफ कर लिए हैं, मतलब आपको कोई अलग से टूल खरीदने की ज़रूरत नहीं है बर्तन साफ करने के लिए। तो देखिए इसका मैं लाइव प्रूफ अभी आपको दिखाऊंगी। सॉक्स देखिए पूरे गीले हो चुके हैं, अब हम सॉक्स को निकालते हैं, बिल्कुल भी एडिट नहीं है, आप देख सकते हो कट नहीं लगाया है। और जैसे सॉक्स में से हाथ निकला आप देखिए पूरा का पूरा ये सूखा हुआ है, मतलब बिल्कुल आपके ठंडे हाथ नहीं होंगे, गीले हाथ नहीं होंगे, ना आपके हाथों को साबुन लगेगा। बिना हाथ लगाए आप इस तरीके से बर्तन को साफ कर सकते हो। है ना कमाल की ट्रिक, आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए। ये जो गीले सॉक्स है ना उसे हम धूप में सुखाने डालेंगे तो आराम से वो दोबारा यूज़ के लिए काम में आ जाएंगे। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए, इससे आपकी बहुत सारी मेहनत और ठंड में बर्तन धुलने का, साफ करने का झंझट ही खत्म हो जाएगा। तो आपको अगर ट्रिक पसंद आई हो तो फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना ना भूले। और यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है धुले हुए बर्तनों के लिए। बर्तन तो हमने कैसे धुलना है वो तो देख लिया, अब देखते हैं धुले हुए बर्तनों को कैसे रखें जिससे कि इसको आपको बार बार धुलना ना पड़े या फिर ये ख़राब ना हो। जैसे कि आपने देखा होगा अक्सर कहीं गांव हम जाते हैं उस तरीके से बर्तन अगर रखे हुए होते हैं ना, आने के बाद फिर से धुलना पड़ता है। एक तो धूल हो जाती है या फिर कॉकरोच छिपकली घूमने का भी डर रहता है, या फिर जैसे रात में आप बर्तन धुल के रखते हो और अगर आपको लगता है कि आपके घर में कॉकरोच है, चूहे हैं या फिर और भी कुछ कीड़े मकोड़े ये धुले हुए बर्तनों पे जाते हैं, तो बस आपको एक छोटा सा काम करना है जिससे कि आपके साफ धुले हुए बर्तन जैसे कि तैसे रहेंगे और आपको बार बार दिक्कत नहीं होगी, बीमारियां नहीं फैलेगी। तो इसके लिए आपको कोई भी पुराना दुपट्टा लेना है। दुपट्टा मैं इसलिए बोल रही हूँ ताकि थोड़ा पतला भी होता है, अगर बर्तन थोड़े बहुत गीले भी है ना तो इससे वो अंदर हवा जाके सूख भी जाएंगे, मतलब ज़्यादा कुछ दिक्कत नहीं होगी। चाहो तो कोई भी आप पतला कपड़ा ले सकते हो। तो देखिए धुले हुए बर्तनों को ऐसे ही खुला नहीं छोड़ना है, चाहे वो गाँव जा रहे हो आप या फिर रात भर ऐसे ही छोड़ रहे हो, तो बस ये जो दुपट्टा है ना इस तरीके से डाल के ढक के रखिए जिससे कि इसमें ऊपर कोई भी कीड़ा मकोड़ा नहीं जाएगा, कॉकरोच या फिर चूहा छिपकली बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी और साफ धुले हुए बर्तन अगले दिन आप सुबह यूज़ कर सकते हो। और आपको सबसे ज़्यादा कौन सी ट्रिक अच्छी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसी यूज़फुल वीडियोज़ मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। और हाँ, पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से thank you. तो चलिए फिर मिलते हैं ऐसे नए वीडियो के साथ।